करे टिम टिम तारों वाली बिंदिया। मैंने नॉन स्टॉप तक देने सारे ओ मैं माहिया। के लिए वो थोड़ी सेंसेशन सी हुई मुझे स्किन पे और उसके बाद ठीक हो गया। तो कुछ इस तरीके का ये प्रोडक्ट है और मैं थोड़ा डर गई थी क्योंकि मुझे hello guys welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ insight cosmetic का one brand makeup look. I am so excited मेरी लाइफ का फ़र्स्ट ऐसा वीडियो होगा जिसमें मैं one brand makeup look जो है वो क्रिएट करने वाली हूँ। उसके लिए मैंने बहुत सारे प्रोडक्ट लिए हैं और वो जो डिलीवर हुआ है वो आज ही डिलीवर हुआ है। तो मैं साइट के जो प्रोडक्ट है अभी बहुत ज़्यादा वायरल हो रखे हैं और बहुत सारे लोग इस पर वीडियो बना रहे हैं, तो मुझे भी इस वीडियो को जल्दी से जल्दी बनाना है। सारे प्रोडक्ट रिसीव होते ही मैं आ गई हूँ आप लोगों के सामने इस makeup look को क्रिएट करने के लिए। I hope आप लोग को ये जो वीडियो है बहुत अच्छी लगेगी। और ये है ये है सारे प्रोडक्ट जो मुझे आज ही रिसीव हुए हैं insight cosmetic के। तो मैंने बहुत ही मिनिमम प्रोडक्ट लिया है जिससे बस एक makeup look क्रिएट हो जाए, क्योंकि मैं गरीब हूँ। ठीक है, तो मेरे पास इतने पैसे नहीं होते कि मैं इतना खर्च कर पाऊँ मेकअप प्रोडक्ट पे। तो मैंने फिर भी नाइन हंड्रेड रुपीज़ जो है वो खर्च किए हैं insight cosmetic के प्रोडक्ट पे। तो चलो देखते हैं कि इस प्रोडक्ट कैसे है। साथ साथ मैं इसका फ़र्स्ट इम्प्रेशन जो है वो आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। और insight का कोई मॉइस्चराइज़र नहीं मिलता है, इसलिए मैं प्राइमर से जो ये makeup look है वो क्रिएट करूँगी, यानी स्टार्ट करूँगी। तो प्राइमर, और मैंने अपनी स्किन पे अच्छी तरह से मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लिया, लिप बाम अप्लाई कर लिया है। और चलिए चलते हैं अब makeup look makeup look को क्रिएट करने के लिए। तो इसमें सबसे पहले मैं सबसे पहले मेकअप में तो हमको प्राइमर ही लगाना है, तो यहाँ पे मैं प्राइमर लगाऊंगी। ये है insight का पोर मिनिमाइज़र प्राइमर। तो ये है प्राइमर, तो ये आप, आपके पोर्स को तो छोटा करेगा ही और उसके साथ ये आपको छोटा ही मिलेगा। तो इतना छोटू सा है और मुझे पता नहीं था ये इतना छोटा होगा। तो ठीक है, ये कुछ इस तरीके की पैकेजिंग है और आपको सारे प्रोडक्ट में इसकी पैकेजिंग जो है वो सबसे ज़्यादा यूनिक लगेगी, कलरफुल लगेगी, बहुत ज़्यादा मस्त वाली जो है इसकी पैकेजिंग है। तो इसको मैं अभी आपके सामने ही ओपन कर रही हूँ, मैंने उसको ओपन करके भी नहीं देखा अभी। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर कितना छोटू सा प्राइमर है। आपको कैमरे पे लग रहा होगा कि बड़ा है, लेकिन बहुत छोटा है, बहुत छोटू सा प्राइमर है। और जो इसकी आउटर पैकेजिंग में जो पिक्चर बना हुआ था वो भी इनर पैकेजिंग भी कुछ इसी तरीके की है। और आप देख सकते हैं बहुत छोटू सा है ना। तो ये कुछ इस तरीके का प्राइमर है और इसको मैं अपने ओपन पोर्स के ऊपर लगाऊंगी।
सो गाइस इस प्राइमर को मैं लगा रही हूँ, आप मेरे फेस का इंप्रेशन देखो। इतना ज़्यादा एक शॉकिंग इंप्रेशन था ना मेरा इसको लगाने के बाद मतलब कि एकदम वाटरी बिल्कुल भी नहीं था, बिल्कुल एकदम स्किन में जाते एकदम गायब सा हो गया और उसके ऊपर एकदम पिन्नी को जैसे छूते कितना स्मूथ लगता है, बिल्कुल उस तरीके का मेरा फेस लग रहा था, मुझे बहुत पसंद आया प्राइमर। उसके बाद मैं यहाँ पे साइड का कलर करेक्टर है, व्हील है, इसके अंदर आपको colour corrector, concealer and contour का शेड मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पे ऑरेंज कलर करेक्टर लेके पहले अपने डार्क सर्कल को थोड़ा सा हाइड करूँगी और मैं फिंगर की हेल्प से ही अपना जो कलर करेक्टिंग है वो अपने पूरे फेस की करूँगी, क्योंकि फिंगर मैं इस मेकअप प्रोडक्ट को इजी भी बनाना चाह, मेकअप प्रोडक्ट नहीं, makeup look को इजी बनाना चाहती हूँ, साथ ही जिनके पास मेकअप ब्रशेज़ नहीं है वो कैसे कर सकते हैं, उनके लिए जो मेकअप वीडियो है ना बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो फिंगर में ना हल्के से वार्म होती है, जिसकी वजह से आप किसी भी चीज़ को ब्लेंड कर सकते हो। तो मैं अपने फिंगर के हेल्प से ही ब्लेंड कर रही हूँ। फिर मैंने उसकी, उसी के ऊपर कंसीलर वाला शेड है जो लगा लिया है और उसी के ऊपर मैं डेप डेप करते हुए इसको अच्छी तरह से ब्लेंड कर रही हूँ। हमारे हाथों में वार्म होती है, मतलब कि थोड़ी गर्माहट होती है, जिसकी वजह से ये प्रोडक्ट जो होते हैं वो ईजिली ब्लेंड हो जाते हैं। हमको किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, हमारे हाथ ही काफ़ी है हमारा पूरा फेस का मेकअप करने के लिए। ठीक है गाइस, तो जहाँ पे मेरे को पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है, जहाँ ब्लैक हेड्स है, ब्लैक ब्लैक एरिया जो है वहाँ पे मैंने अप्लाई कर लिया है और मैं बहुत ही ज़्यादा फुल कवरेज वाला है एकदम, मतलब कवरेज मुझे बहुत अच्छी मिल गई। उसके बाद मैं यहाँ पे insight का जो है फाउंडेशन यूज़ करने वाली हूँ। ये फाउंडेशन एकदम क्या बताऊँ इस फाउंडेशन के बारे में, मुझे इतना पसंद आया। वन मतलब कि वन फिफ्टी के अराउंड आपको कोई फाउंडेशन नहीं मिलेगा, और फाउंडेशन मिलेगा भी तो एकदम बकवास। तो मैंने यहाँ पे दो तीन ड्रॉप डाला और आप देख सकते हैं मेरे फेस पे बिल्कुल फैल चुका है, बहुत ही लिक्विड ही है। और मैंने ना ज़्यादा निकाल लिया था, मतलब ज़्यादा लगा लिया। और इसको मैं ब्लेंड पहले हाथों की हेल्प से डब डब कर रही हूँ, क्योंकि जिस कोई भी चीज़ होती है पहले आप उसको हाथों से ब्लेंड करेंगे तो वो ज़्यादा कवरेज देती है, नहीं तो कोई भी आप ब्रश या ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ करते हैं ना तो वो, वो सारा प्रोडक्ट सोख लेते हैं और फिर उसके बाद आपके फेस पे ज़्यादा कवरेज नहीं आती। तो इसलिए मैं पहले इसको हाथ से अच्छी तरह से ब्लेंड कर रही हूँ और उसके बाद में हल्का सा डैम डैम ब्यूटी ब्लेंडर से कर लूँगी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लिक्विड ही है और लो तो लो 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 टू मीडियम कवरेज है इसकी। तो इसीलिए मैंने इसको पहले हाथों से डैप डैप करके अपने स्किन में अब्जॉर्ब कर दिया। उसके बाद मैं हल्का हल्का ब्यूटी ब्लेंडर से डैम कर रही हूँ ताकि जो भी मेरे स्किन पे एक्स्ट्रा प्रोडक्ट है वो इसमें आ जाए, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा लगा लिया था। मतलब कि आपको दो ही ड्रॉप काफ़ी है पूरे फेस के लिए। और देख सकते हैं मेरे फेस जो है एकदम चेंज हो चुका है, कितना अच्छा लग रहा है ना, बहुत अच्छी कवरेज जो है मुझे मिल गई। फिर मैंने उसी कलर व्हील के से मैंने कंटोरिंग का शेड लिया ब्राउन कलर का और उससे मैं अपने पूरे फेस की कंटोरिंग कर रही हूँ, वो भी हाथों की हेल्प से। यस गाइस, आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है मेकअप करने के लिए, मैं अपने हाथों की हेल्प से, ये क्रीम प्रोडक्ट है तो बहुत ही ईजिली ब्लेंड हो जाते हैं हाथों से ही। तो मैं भी नोज़ की, चिक्स की एंड पूरे फेस की अच्छे से कंटोरिंग कर लूँगी। और इसका जो शेड है बहुत ज़्यादा लाइट है, इसलिए कैमरे पे उतना दिख नहीं रहा, लेकिन कंटोरिंग जो है वो थोड़ी बहुत हुई है। उसके बाद मैं यहाँ पे insight का है लूज़ ग्लिटर या फिर लूज़ पिगमेंट है, तो ये ये भी इतना अच्छा है ना, मैं क्या बताऊँ, मतलब कि इसके सारे प्रोडक्ट मुझे बहुत पसंद आए हैं। ये जो ग्लिटर, जैसे कोई भी ग्लिटर होता है तो थोड़े चुभते हैं ना, तो वो कुछ इस तरीके का नहीं है, बिल्कुल बटरी सॉफ्ट, एकदम ईजिली ब्लेंड होने वाला है। और आपको आपको पता होगा कि आपने, आपको कोई भी शिमर आई शेडो आपको हाथों से लगाएंगे तो ज़्यादा पिगमेंटेशन आएगी, लेकिन इसके साथ बिल्कुल ऐसा नहीं है। मैंने ब्रश के हेल्प से भी बहुत ज़्यादा ईजिली तरीके से लगा लिया। फॉल आउट तो थोड़ा होता है बट ज़्यादा नहीं होता है, और एकदम ईजिली ब्लेंड हो जाता है। और ये आपकी आंखों पे एकदम जैसे कि क्रीमी क्रीमी जैसा एकदम ब्लेंड हो जाता है। और इसकी शाइन कितनी अच्छी थी, ब्लू एंड गोल्डन कलर का शाइन कर रहा है। और आप जैसे कि आपने ब्लू लिया तो इसमें हल्के से गोल्डन शीन भी आएगी, तो मुझे बहुत पसंद आया। उसके बाद मैंने ब्लू कलर का लाइनर लिया, मेरे पास ब्लैक कलर का लाइनर था तो मैं सोचा ब्लू कलर का लाइनर जो है मैं उसको यूज़ कर लेती हूँ। इसका शेड नंबर ज़ीरो वन है। और फिर मैं इससे लाइनर जो है वो ड्रॉ कर रही हूँ। पहले मैंने विंग लाइनर ड्रॉ किया। विंग लाइनर मतलब कि इसकी जो टिप है ना बहुत ज़्यादा मोटी है, तो विंग लाइनर अच्छे से ड्रॉ नहीं हुई, तो इसीलिए मैंने ना क्या किया, लास्ट में आप देखेंगे एंड में मैंने विंग जो है वो हटा दिया था। अभी तो आपको दिख रहा होगा मैंने विंग लगाया, लेकिन दोनों विंग ना अलग अलग थे और विंग जो है ना बहुत बेकार लग रहा था, क्योंकि विंग अच्छे से लगा ही नहीं, क्योंकि इसकी टिप जो है वो थोड़ी मोटी है, तो ये थोड़ा मुझे बेकार लगा। इसकी टिप थोड़ी पतली होनी चाहिए। फिर मैं इसी से अपनी कॉर्नर को भी हाईलाइट कर रही हूँ। उसके बाद मैंने insight का काजल लिया है। काजल तो मैं बहुत टाइम से यूज़ कर रही हूँ। काजल भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, वन स्ट्राइप में एकदम जेट ब्लैक काजल है। आप चाहे तो insight cosmetic का कोई भी प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा मुझे पसंद आया। आप कोई सा भी प्रोडक्ट जो है हाईली मैं रिकमेंड करूँगी आप लोगों को, अगर आप कुछ लेना चाहते हैं तो। तो यहाँ पे मैंने काजल लगा लिया। काजल लगाने के बाद आप मेरी आंखें देख सकते हैं, मुझे एक आँख में कम एक आँख में ज़्यादा लग रहा था, तो मैं फिर से उसको काजल को है थोड़ा सा इस आँख में थोड़ा ज़्यादा लगा रही हूँ। ऐसा वैसे हम हमारे फेस पे मेकअप कैसा लग रहा है, हमने कैसा किया वो हम ही बता सकते हैं ना, तो इसलिए मैंने देखा तो मुझे कम लगा तो मैंने फिर से लगा लिया। ये है insight का लिप ग्लॉस। तो ये गलती से आ गया, मैंने लिपस्टिक ऑर्डर किया था लेकिन मैंने ध्यान नहीं दिया कि मैं क्या कर रही हूँ। मैंने बस लिपस्टिक का एक शेड चुना और मैंने उसको ऑर्डर कर दिया। ऑर्डर करने के बाद जब मैं इस लिपस्टिक को लगा रही थी तो आप मेरा फेस देख सकते हैं। मैं सोच रही थी ये मैट क्यों नहीं हो रहा, इतना ग्लॉसी क्यों है और इतना शाइन क्यों आ रहा है इसमें, मतलब कि मेरे दिमाग में अभी भी यही चल रहा था। मैंने इस पर इसके ऊपर पढ़ा भी नहीं था कि ये क्या लिखा हुआ है, बस मैं सोच रही हूँ ये क्या इतना ग्लॉसी सा क्यों लग रहा है, ये लिपस्टिक मैट क्यों नहीं हो रही है? तो मेरे दिमाग में बस यही चल रहा था अभी, आप मेरा फेस देख सकते हैं। तो मैं इसको लगाती गई, मैंने अपने लिप्स के पे लगा लिया अच्छे से। उसके बाद आप देख सकते हैं, अब मुझे समझ में आ गया ये क्या है। तो मैंने इसी को अपने चिक्स पे लगा लिया, आप देख सकते हैं। और ये ग्लॉस इतना अच्छा है, इसमें इतना अच्छा कलर है, उसके साथ एकदम क्रीमी टेक्सचर है, बहुत ही ज़्यादा थिक वाला जो मॉइस्चराइज़र टाइप, मतलब बहुत ज़्यादा थिक जैसे कि हनी होता है, उस तरीके की ये लिपस्टिक थी और बहुत ज़्यादा अच्छी शाइन करी थी। उसके साथ इसका कलर देख सकते हैं आप, हल्का सा पिंक एंड रेड टोन में कलर है इसका, जो मुझे बहुत पसंद आया। और देख सकते हैं मैंने चिक में इधर के साइड में थोड़ा ज़्यादा लगा लिया। तो मेकअप में मिस्टेक सबकी होती है, तो उसको सुधारना आना चाहिए बस। तो मैंने यहाँ पे ब्यूटी ब्लेंडर से हल्का सा डैप डैप कर लिया। अगर आपको कोई भी प्रोडक्ट अपने फेस पे ज़्यादा लगता है तो बस ब्यूटी ब्लेंडर से उसको डैप डैप कर लो। अब मेरा गाना सुन लो आप लोग।
मैंने नॉन स्टॉप तक दे निशारे ओ मैं माहिया, मेरे हाथ में है जो मेहंदी, बस नामों से का लेंदी, मैं खोया कहाँ पे है ढूंढो जरा।
तो अब मेरा makeup look जो है कंप्लीट हो गया, बस मेकअप फिक्सर लगाना है। तो ये है insight का मेकअप फिक्सर। अब मैंने इसको अभी अभी ओपन किया, मैं इसकी ढक्कन कैप जो है वो ढूंढ रही थी, इसमें कैप नहीं था। फिर मैंने इसको डिब्बे में ढूंढा कि इसकी कैप नहीं है, ठीक है, इसकी कैप नहीं है। उसके बाद मैंने इसको शेक किया ना, तो मुझे लग रहा था कि कहीं शेक होने में ना कोई रुकावट सी आ रही, मुझे लगा इसके अंदर लॉक तो नहीं है। तो फिर मैं इसको खोल के देखा तो उसके अंदर मैं झाँक रही हूँ। फिर मैंने झाँकना वाकना हो गया, तो फिर मैंने इसको अपने फेस पे स्प्रे किया। फेस पे स्प्रे करते इतनी जलन होने लग गई मुझे। फिर मैंने उसको डब डब किया, मतलब कि वो थोड़ी देर में ठीक भी हो गया।
insight का मेकअप फिक्सर है, उसके ऊपर कैप नहीं है और फर्स्ट एंड then इसकी जो खुशबू जो है बिल्कुल परफ्यूम जैसी है। उसके साथ इसको अपने फेस पे मारा तो एकदम जलन सी होने लग गई मुझे। और लेकिन कुछ ही टाइम बस फ्यू सेकंड्स के लिए, जैसे कि फेस पे मारा एंड हटाया, बस इतने देर के लिए वो थोड़ी सेंसेशन सी हुई मुझे स्किन पे और उसके बाद ठीक हो गया। तो कुछ इस तरीके का ये प्रोडक्ट है। और मैं थोड़ा डर गई थी क्योंकि मुझे मेरी जो स्किन है थोड़ी सेंसिटिव एंड ड्राई टाइप है, तो इसलिए मुझे ऐसा लगा कि जैसे मैंने पता नहीं अपने स्किन पे क्या कर लिया, ऐसे जलन सा होने लग गया था मेरे को। लेकिन अब ठीक है। और इसने मेरे फेस के मेकअप को तो सेट कर दिया है, उसके साथ ही ऐसा खुशबू आ रहा है बहुत ज़्यादा अच्छा है इसमें, ऐसा लग रहा है जैसे मैंने अभी परफ्यूम लगाया हो, तो बिल्कुल इस तरीके की खुशबू है। लेकिन पता नहीं मुझे सेंसेशन क्यों हुई। मेरा makeup look हुआ है, पहले मैं आपको लेसेस लगा के आती हूँ, फिर उसके बाद में मिलती हूँ। और लेसेस जो हैं मैं यूज़ करूँगी रेड चेरी के, आ, ये वाले लेसेस है, तो ये वाले लेसेस जो है उसको मैं अप्लाई करके आप लोग को फाइनल जो लुक है वो दिखाती हूँ अभी।
सो गाइज़ ये है मेरा फाइनल makeup look. इसका जो लिप ग्लॉस है मुझे बहुत पसंद आया, आई शेडो भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। मैं ना बिल्कुल ही फ़ैन हो गई हूँ insight cosmetic की, क्योंकि insight का जो फाउंडेशन है बहुत ज़्यादा सस्ता है और उसकी कवरेज इतनी अच्छी है ना कि मैं क्या ही बताऊँ। मैंने तो अब मेरा बेस कितना ज़्यादा स्मूथ एंड मतलब कवरेज भी आई है थोड़ी बहुत। इसमें लो टू मीडियम कवरेज है, लेकिन कवरेज तो है ना। ये जो फाउंडेशन है ये मैंने सनवेज लिया था ज़ीरो थ्री, तो ये मेरे स्किन टोन से एकदम मैच होता है। मतलब बहुत ज़्यादा पसंद आया मुझे ये फाउंडेशन, मैं बता ही नहीं सकती कि ये फाउंडेशन मुझे कितना पसंद आया। और इसके साथ मैंने कोई हाइलाइटर नहीं लिया, कोई मस्कारा भी नहीं लिया, कोई लिपस्टिक भी नहीं ली, क्योंकि ये मेरे बजट में जो है फिट नहीं हो रहा था। नाइन हंड्रेड, नाइन हंड्रेड भी मैंने बहुत लग रहा है कि मैंने बहुत ज़्यादा खर्च कर दिए। मतलब कि आ, मैं जो पैसे होते हैं ना बहुत सोच समझ के खर्च करती हूँ, तो मैंने बहुत ही मिनिमम प्रोडक्ट में जो ये makeup look को क्रिएट किया है आप लोगों के लिए। उसका जो प्राइमर है ना, मैं तो फ़ैन ही हो गई उसकी, एकदम क्रीमी जैसा है और आपके फेस को एकदम क्रीमी सा लगता है, एकदम कैसा लगता है मैं क्या ही बताऊँ। उसका जो प्राइमर पे एक अलग से शायद मैं वीडियो बनाऊँ, ठीक है। तो यही थी मेरी आज की वीडियो और ये है मेरा फाइनल makeup look. मुझे लिपस्टिक, लिप ग्लॉस बहुत पसंद आया इस लुक के साथ, बहुत ज़्यादा ग्लॉसी, मतलब विंटर के टाइम थोड़ा सा ग्लॉसी हाइड्रेटेड लिप्स बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं ना, तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आ रही है makeup look. आप लोगों को कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी ये भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।